नमस्कार दोस्तों, आज साथियों हम बात करेंगे इस प्यारे से पौधे की। देखिए कितना प्यारा फूल और पत्तियां इस पे हैं, एकदम डार्क ग्रीन, पतली पतली लंबी पत्तियां। ये पौधा है वाइट Mexican Petunia का। अब आप ये कहेंगे कि पिटूनिया और गर्मियों में, तो पिटूनिया ये एक्चुअली रियल पिटूनिया नहीं है। इसके फूल पिटूनिया और कुछ कुछ जो मॉर्निंग ग्लोरी होता है ना, उससे मिलते जुलते हैं। तो कई बार फूल को देख के मॉर्निंग ग्लोरी समझ लेते हैं। तो साथियों आज हम इस पौधे की बात करेंगे और ये कैसे चलता है, कैसे बढ़ता है, कहाँ इसको रखना चाहिए। तो जहाँ रखने की बात है इसको ना, इसको कहते हैं ये सन लविंग पेरिनियल है। ये पेरिनियल प्लांट है, सन लविंग है, लेकिन जनरली लोग इसको एनुअल रूप से ही लगाते हैं क्योंकि ये सर्दियों से बहुत घबराता है, पाले से, ठंड से घबराता है। या तो इंडोर रखिए और या फिर इसको आप सनी प्लेस में रखेंगे तो ज़्यादा वो देगा। अगर आपने इसको शेड में रख दिया तो फूल कम आएंगे, तो इसलिए इसको धूप में रखना चाहिए। और ये सन लविंग प्लांट है, ये अच्छा बढ़ता है, अच्छा फूलता है अगर हम इसे फुल सन में रखते हैं, लेकिन पार्शल शेड में भी चल जाता है। फुल सन में काफ़ी फूल देता है। और ये जो पसंद करता है ना मिट्टी, वो रिच फर्टाइल सॉइल पसंद करता है। स्लाइटली अगर मॉइस्ट हो तो ये बहुत अच्छा चलता है। कई रंगों में इसके फूल आते हैं, वैसे वाइट और पर्पल इसके दोनों मशहूर हैं, ज़्यादातर ये वाइट पर्पल कलर में आता है। और इसको Mexican Petunia कहते हैं, जैसा कि नाम बोल रहा है Mexican Petunia, तो इस ये जो इसका उत्पत्ति स्थान जो है वो है मैक्सिको। इसको जो बॉटनिकल नाम है वो है रुवे ruellia ब्रिटोनियाना, ruellia ब्रिटोनियाना इसका बॉटनिकल नाम है। कभी कभी इसे ruellia भी कह देते हैं Mexican Petunia को। और ये इसको अच्छी कंडीशन मिले तो ये तीन फीट तक बढ़ जाता है। और इस पौधे में माइट्स का, आंट्स का ये देखिए अटैक हो जाता है, जो मैं दिखा रहा हूँ तो मेरे इसमें पौधे में देखिए आंट्स का बहुत अटैक हुआ और बहुत ज़्यादा संख्या में थी, तो हमने नीम ऑयल वगैरह इसमें छिड़का। हालांकि आंट्स जो है ना, चींटियाँ जो हैं, बहुत ज़्यादा पौधे को नुकसान नहीं करती है। कुछ लोग तो कहते हैं कि चींटियाँ पौधे के लिए फ़ायदेमंद होती हैं। उनका कहना है कि ये चींटियाँ, जैसे इंसान खेती करता है, चींटी भी कवक की खेती करती है। वो ज़मीन को पोली बना देती है जिससे पौधे में एरेशन होता है। और दूसरे ये क्योंकि पूरे पौधे पे आती जाती चलती रहती हैं, तो ये चींटियाँ जो हैं पॉलिनेशन का भी काम करती हैं। लेकिन कुछ लोगों का मानना है क्योंकि आती जाती रहती हैं तो ये आ, उनको वायरस को, बैक्टीरिया को, ऐसी चीज़ों को, हानिकारक चीज़ों को अपने साथ लेके आती हैं। लेकिन एक बात तो है कि ये जहाँ होंगी वहाँ पर समझ लो ये मिलीबग, एफिड और ऐसे कीट जो कि शहद लाइक तरल छोड़ रहे, शहद की तरह का तरल जो हनी ड्यू टाइप छोड़ते हैं पत्तियों पर, उनको खाती हैं। तो अगर जैसे मेरे इस गमले में अगर आंट्स हैं, चींटियां हैं, तो समझ लो आस पास पे कहीं वाइट फ्लाई फ्लाई या एफिड या मिली बग का अटैक है, क्योंकि वो एक हनी ड्यू पत्तियों पर छोड़ते हैं जिसको ये चींटियां खाती हैं। तो ये एक तरह से उनको संरक्षण भी देती है, उनके जो हानिकारक कीटों से ये उनको बचाती हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा संख्या में ये पौधे को नुकसान कर सकती हैं। जैसे कि मेरे गमले में इन्होंने, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ध्यान से देखा तो बहुत ज़्यादा मिट्टी निकाल के ऊपर खड़ी कर रखी है और पूरी बड़ी कॉलोनी इन्होंने यहाँ बना ली थी। ये देखिए नीचे की तरफ कितनी मिट्टी निकाली हुई है। और यहाँ पे उनको पौधा जो आपको मुरझाया हुआ सा पत्तियाँ पीली सी लगने लगेगी। तो इसको कंट्रोल करना बहुत आसान है। आप इसको ठंडा पानी के डाल दीजिए, पानी में डिटर्जेंट मिला के डाल दीजिए, आप साबुन मिला के इसमें डाल दीजिए तो वो ये चली जाती हैं। इसके अलावा आप वाइट सिरका जो होता है, वाइट विनेगर डाल सकते हैं, नींबू पानी डाल सकते हैं, दाल चीनी का पानी डाल सकते हैं, कॉफ़ी पाउडर का पानी में घोल के डाल सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे घरेलू उपाय हैं जिनको करके हम चींटियों को हटा सकते हैं। और भी नहीं तो गमले को अच्छी तरह पानी से भर दीजिए, पानी में मर जाती है। तो और ये पौधा ऐसा कि ये ये ड्राई कंडीशन में भी चल जाता है और वेट कंडीशन में भी चल जाता है। तो जैसे देख रहे हैं ना कुछ पत्तियां पीली पीली, क्योंकि बहुत ज़्यादा चींटियां जब जड़ों में हो जाएंगी तो उनका डिस्टर्बेंस होता है, तो इसलिए इसको सुरक्षा करना ज़रूरी हो जाता है। जब इस पौधे को अच्छी कंडीशन मिलती है तो ये तीन फीट तक बढ़ जाता है और इसको बहुत सारे कॉमन नामों से पुकारा जाता है, जैसे Ruellia simplex, Mexican Mexican petunia, Mexican bluebell, Britton's wild petunia, hardy petunia, बारहमासी पिटूनिया, Mexican bluebell जैसे मैंने बताया, जंगली पिटूनिया, और ये एवरग्रीन हमारा पेरिनियल है। और इसकी जो लीव्स हैं लंबी लंबी और लेंस शेप्ड लीव्स आती हैं, देख रहे हैं बड़ी प्यारी सी लीव्स आती हैं, बड़ा प्यारा सा फूल आता है। फूल सिंगल भी आ सकता है, गुच्छों में भी आ जाता है और एक दिन चलता है, लेकिन इसमें लगातार आते रहते हैं, एक गिरता है दूसरा निकल आता है। इसमें बहुत सारी बर्ड्स बनती रहती हैं फूल की और टॉप पे बनती हैं। अगर इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको फूल चाहिए तो इसको ऑर्गेनिक रिच फर्टाइल सॉइल में लगाना चाहिए। इसकी जो फैमिली है वो है अकेंथेसी। अकेंथेसी फैमिली का ये पौधा है और एक्चुअली ये जैसे मैंने बताया रियल पिटूनिया नहीं है, ये इसके फूल उससे मिलते जुलते हैं और ये अट्रैक्टिव पौधा है, अट्रैक्टिव इसके फूल आते हैं। इस ये जो हमारी हमिंग बर्ड्स, बटरफ्लाई, बीज को आकर्षित करता है ये पौधा। और इसमें बसंत से लेके बरसात तक पूरे साल ही, केवल सर्दियों को छोड़ के, सर्दियों से घबराता है, सर्दियों में पत्ती गिरा देता है, तो इसमें खूब फूल आते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए जिस फूल पे, जिस तने पे, जिस ब्रांच पे, टॉप पे फूल आ जाए उसको काट देना चाहिए, तो और ब्रांचेज निकलेंगे और ज़्यादा फूल आएंगे। pruning की इसमें ज़्यादा नहीं आवश्यकता होती है। propagation इसका सीड से भी हो जाता है, cutting से भी हो जाता है और डिवीजन से भी हो जाता है। इसकी जड़ें हॉरिजॉन्टली गमले में बढ़ती हैं, तो आप इसको गमले से निकाल के दो तीन जितने भागों में बांटना चाहें इसको वो दूसरे गमले में लगा दीजिए। आप नर्सरी से लेके आ रहे हैं तो जितना जिस साइज़ का गमला उससे दो इंच बड़े गमले में लगाइए। और इसके इसकी ग्रोथ बड़ी तेज़ी से होती है, फास्ट ग्रोइंग प्लांट है ये। और इसे ये कह, कह सकते हैं कि इसको मारा नहीं जा सकता। सर्दियों में पत्ती गिरा देगा, लेकिन जैसे ही बसंत आएगा ये फिर उगना शुरू हो जाता है। तो पेरिनियल एवरग्रीन पौधा है ये। जैसे और पौधों को हम कहते हैं कि ये उसे केवल नम मिट्टी चाहिए, ये नम, गिल्ली, सूखी सभी मिट्टियों में हो जाता है। और बस ये ध्यान रखना कि सॉइल जो है हमें मॉइस्ट से वेट हो, वेल ड्रेन्ड हो, रिच ऑर्गेनिक मैटर से हो। कई कलर जैसे मैंने बताया purple, lavender, pink, white colour में आता है। रैपिड ग्रोथ इसकी होती है, एक तरह से एग्रेसिव रेट ऑफ ग्रोथ है इसका। और इसको रिमूव करना मुश्किल है। स्प्रेडिंग रूट होती है, हॉरिजॉन्टली बढ़ती हैं, इजी टू ग्रो है, फुल सन में बहुत ही अच्छा होता है। और जैसे मैं बताया कि एक फूल आएगा तो उसको एक ही दिन में गिरा देता है। इसे छः घंटे की sunlight चाहिए दिन में, एक दिन में। और इसको हम, क्योंकि ये पानी को भी सहन कर लेता है, तो अगर हमारे यहाँ पॉन्ड है तो पॉन्ड के किनारे भी इसको लगा सकते हैं। और ड्रॉट टॉलरेंट भी है ये, सूखी मिट्टी भी सहन कर लेता है। बस जब ये इस्टेब्लिश हो जाए तो इसको जब पाला वाला सर्दी होती है तो नीचे ले आना चाहिए, इंडोर में हमें ले आना चाहिए टेरेस गार्डन से। और तो इसको जब अंदर होगा किसी लाइट इसको मिलनी चाहिए, बस ये फिर अच्छा चलता रहता है इंडोर में भी। और जैसे ही ये अपना ठंड ख़त्म हो तो फिर इसको टेरेस गार्डन पर ले जाना चाहिए। तो इसकी दो तीन वैरायटी है, जैसे एक केटी है, पर्पल सावर्स है, मयान है, जैसे मयान में मयान वाइट वाइट है ये। और तो मैंने इसकी आपको बताया कि cutting से भी हो जाता है, सीड से भी हो जाता है। सीड इसमें बसंत में हमें लगाना चाहिए, ऐसी cutting भी हमें बसंत में लगानी चाहिए। बसंत में ही डिवीजन, cutting और सीड से हमें करना चाहिए। और चार से छः इंच लंबी इसकी cutting अगर काट लेते हैं तो, और दो इंच नीचे ज़मीन में गाड़ दीजिए किसी गमले में, और नीचे की पत्तियाँ ज़रूर रिमूव कर दीजिएगा। तो चार इंच के पॉट में इसे शुरू में लगाना चाहिए, तो ये बहुत जल्दी से फिर इसमें जड़ें निकल आती है। फिर इसको हम दूसरे में रिपोर्ट कर सकते हैं, सीड से भी नीचे हम लगा सकते हैं। आ, तो इसको जब सीड से लगा रहे तो रिच हाई क्वालिटी की पोटिंग सॉइल इसके लिए चाहिए, और ड्रेन्ड वेल ड्रेन्ड हमारा वो होना चाहिए। ओवर विंटरिंग, जैसे मैंने बताया कि ओवर विंटरिंग से घबराता है। पेस्ट डिजीज़ इसमें कोई ख़ास लगते नहीं, टाइनी माइट्स का अटैक हो जाता है, या जैसे मैंने बताया आंट्स का अटैक कभी कभी इसमें हो जाता है, वो आसानी से नीम ऑयल से ख़त्म हो जाता है। बसंत से लेकर बरसात तक खूब फूल आते हैं, तो इसको पौधे को ज़रूर अपने गार्डन में समावेश करिए।